चलो। हाँ जी, नमस्कार आप सभी को, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel BROTHERS'EDUCATION HUB पे, श्री गंगानगर पे। SSC का बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म जहां पे आपको बेहतरीन तरीके से पूरा कोर्स ऑनलाइन रूप में भी मिल सकता है और MCQ YouTube पे चल ही रहा है। क्या चीज़, तो जो भी अभी नए जुड़े हैं बच्चे, तो जल्दी से वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो और सभी ग्रुपों में इस वीडियो को शेयर कर दो। क्या पता आपका फ़ायदा और उनका भी फ़ायदा हो, सभी का फ़ायदा हो जाए। तो जल्दी से जो भी नए जुड़े वीडियो को लाइक किया जाए और सब्सक्राइब, अच्छा सा कमेंट लिख देना, जैसे आपको मैं हमको भी पता चलता रहे भी आपको क्या कमी फील हो रही है और क्या आपको और करना चाहिए। तो आगे चलते हैं, आगे आज का अपना टॉपिक है वन्य जीव अभयारण्य के नाम से। पीछे अपने सेट वन के नाम से, सेट टू और सेट थ्री के नाम से सामान्य परिचय, भौतिक विभाजन, नदियाँ और जलवायु के संबंधित प्रश्न ले आए। अगला जो अपना टॉपिक है वो है वन्य जीव अभयारण्य। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न लेके आए, इसके अंदर भी अपने चार ऑप्शन के साथ करेंगे। तो आगे चलते हैं, सबसे पहला प्रश्न, सबसे पहला प्रश्न जो कि अपने को क्या बता रहा, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? निम्न में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? मतलब यह राष्ट्रीय उद्यान है सभी, बुक्सा राष्ट्रीय उद्यान, दम्फा राष्ट्रीय उद्यान, नमेरी राष्ट्रीय उद्यान और नामदफा राष्ट्रीय उद्यान। इसमें से अपने को पता करना होगा कौन सा किस राज्य में नहीं है, कौन सा किस राज्य में नहीं है। क्या चीज अपने को चार ऑप्शन दे रखे हैं। बुक्सा बिहार के अंदर दे रखा है, दम्फा मिजोरम में दे रखा है, नमेरी असम में दे रखा है और नामदफा अरुणाचल प्रदेश में दे रखा है। लेकिन अपने को पता करना है कौन सा इसमें से सुमेलित नहीं है। दम्फा मिजोरम में है, बिल्कुल सही है। नमेरी असम के अंदर है, बिल्कुल सही है। नामदफा अरुणाचल प्रदेश में पड़ता है, बिल्कुल सही है। लेकिन बुक्सा बिहार में नहीं है, बुक्सा बिहार में नहीं, एमपी के अंदर पड़ता है। बुक्सा बिहार में नहीं, एमपी के अंदर पड़ता है। तो यहाँ से बिल्कुल अपना सही सुमेलित कौन सा नहीं होगा, बुक्सा अपना बिल्कुल सही आंसर होगा, क्योंकि ये सुमेलित नहीं है। तो जल्दी से जो नए जुड़े वीडियो को जल्दी से लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो और सभी ग्रुपों में शेयर कर दो, क्या पता आपके साथ उनका भी भला हो। आगे चलते हैं, प्रश्न नंबर दो पे चलते हैं। पूछ रहा भारत के निम्नलिखित टाइगर रिजर्व में कौन सा मिजोरम में अवस्थित है? जो चार अपने को टाइगर रिजर्व दे रखे हैं, टाइगर प्रोजेक्ट दे रखे हैं, टाइगर अभ्यारण्य दे रखे हैं, इसमें से अपने को वो चूज करना पड़ेगा जो कि मिजोरम के अंदर है। यानी कि अपने को एक बात तो पता चली यहाँ से भी चारों के चारों टाइगर रिजर्व है, कहने का मतलब सभी के अंदर टाइगर निवास करते हैं, सभी के अंदर टाइगर है, सभी के अंदर टाइगर है, सभी के अंदर टाइगर, चारों को चारों टाइगर के लिए प्रसिद्ध है। लेकिन अपने को वो चूज करना पड़ेगा इसमें से लिए जो मिजोरम में है, जो कि मिजोरम में है। यहाँ पे दम्फा, ये मिजोरम में गलत लिखा गया, यहाँ पे इसको सही कर लेना, दम्फा।
यह बिल्कुल सही इसका आंसर होगा मिजोरम में दम्फा राष्ट्रीय टाइगर रिजर्व। दम्फा राष्ट्रीय टाइगर रिजर्व मिजोरम के अंदर है। यहाँ से अपना सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही होता है और आगे चलते हैं। पेरियार वन्य पशु पशु विहार किस राज्य में स्थित है? पेरियार बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। पेरियार पेरियार वन्य पशु विहार किस राज्य के अंदर है? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो मैं कह सकता हूँ इससे होकर पेरियार नदी भी गुजरती है। इससे होकर कौन सी नदी? पेरियार नदी भी गुजरती है। पेरियार नदी जो कि केरल की सबसे प्रमुख नदी है, जो कि केरल की सबसे प्रमुख नदी है कौन सी? पेरियार नदी। पेरियार वन्य पशु विहार से होकर गुजरती है, यानी केरल की सबसे प्रमुख नदी है, इसके मध्य से गुजरती है। तो ये भी भाई साहब कहाँ पे होंगे? केरल के अंदर होंगे। तो अपना ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही होता है। दोबारा प्रश्न को पढ़ना, पेरियार वन्य पशु विहार किस राज्य में अवस्थित है और कहाँ पे है? केरल में है। इससे होकर पूछा जा सकता है कौन सी नदी गुजरती है? पेरियार नदी गुजरती है। कौन सी नदी? पेरियार नदी से होकर गुजरती है। चारों में से अपना ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। ए नंबर पे टिक करना जल्दी से, बिल्कुल सही होगा। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं, अपने प्रश्न नंबर चार की ओर। प्रश्न नंबर कौन सी की ओर? चार नंबर प्रश्न की ओर चलते हैं। चार नंबर प्रश्न, एमपी, एमपी मतलब मध्य प्रदेश। लिखने वाले भी बहुत आलसी होते हैं, पूरा नहीं लिखते ये। मध्य प्रदेश इसका मतलब मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश का शिवपुरी राष्ट्रीय पार्क किसके लिए महत्वपूर्ण है? मध्य प्रदेश का शिवपुरी राष्ट्रीय पार्क, एक बात सामने निकल के आई, निकल के आती है भी शिवपुरी है कहाँ पे? शिवपुरी राष्ट्रीय पार्क है कहाँ पे? एमपी के अंदर है, ये बात अपने को पता चली। शिवपुरी राष्ट्रीय पार्क है कहाँ पे, ये बात अपने को पता चली। लेकिन अपने से पूछ रहा मध्य प्रदेश का जो शिवपुरी नेशनल पार्क है वो किसके लिए प्रसिद्ध है? तो आपको बता देता हूँ, भारत में सर्वाधिक अगर बाघ पाए जाते हैं तो एमपी राज्य में पाए जाते हैं। भारत में सर्वाधिक बाघ यानी कि टाइगर पाए जाते हैं तो एमपी राज्य में पाए जाते हैं। भारत में सर्वाधिक बाघ, इसलिए बाघों का घर भी कहा जाता है एमपी राज्य को। बाघों का घर भी कहा जाता है, बाघों का घर भी कहा जाता है एमपी राज्य को। तो पूछ रहा है एमपी का शिवपुरी राष्ट्रीय पार्क किसके लिए प्रसिद्ध होगा? बाघ यहाँ पे इसके अंदर भी नहीं है, इसके अंदर भी नहीं है, इसके अंदर भी नहीं, तो बाघ और हाथी के लिए प्रसिद्ध है कौन सा? एमपी का शिवपुरी राष्ट्रीय पार्क किसके लिए प्रसिद्ध है? बाघ व हाथी के लिए प्रसिद्ध है। तो आगे चलते हैं option number, question number, question number चलते हैं। तो जल्दी से जो अभी नए जुड़े वीडियो को लाइक करो, और जो भी अभी नए जुड़े वीडियो को लाइक करो। तो आपको एक अच्छा सा तरीका बताता हूँ।
एक एप्लीकेशन हमारी टेस्ट माफिया के नाम से, जहां पे सारे पुराने ज़माने के जो भी आपने पिछले जन्म में पाप किए वो सारे माफ़ किए जाएंगे। जो भी टेस्ट माफिया के ऊपर आप जब भी जाओगे, गूगल के ऊपर चलना, कोचिंग की एक website है, गूगल के ऊपर जाना, गूगल के ऊपर जाके ऐसे लिखना, गूगल नहीं चले तो क्रोम के ऊपर चले जाना, लेकिन जाना जरूर। website लिखना W W W test mafia dot in. इस website को ओपन करना, जहां पे जो भी प्लेटफॉर्म ओपन होके आएगा वहां पे आपको टेस्ट सीरीज मिल जाएगी। सभी के सभी इस ब्रदर्स कोचिंग के ऑनलाइन कोर्सेज वहां पर आपको दिखाई देंगे। इसके साथ साथ आपको रिकॉर्डेड कोर्सेज भी दिखाई देंगे। अब आप बोलोगे सर ये काम किस लिए आएंगे, ये काम कुछ लिए आएंगे, तो आपको बता देता हूँ। ये टेस्ट सीरीज या फिर जो ऑनलाइन कोर्सेज है या फिर जो रिकॉर्डेड कोर्सेज यहाँ पे पड़े हुए हैं वो SSC के लिए या फिर बैंकिंग के लिए या फिर जीडी के लिए, अगर मैं बात करूँ सीजीएल सभी इसके अंदर आ जाता है, डीआरडीओ के लिए या फिर डिफेंस के लिए सबसे अच्छा साबित हो सकता है। आपको सारे इसी सिलेबस के अनुरूप पूरे टेस्ट सीरीज यहाँ पे पड़े हुए हैं, ऑनलाइन कोर्सेज यहाँ पर आपको मिलेंगे। तो ऑल इसके साथ साथ में ऑल competitive exam के कोर्सेज भी आपको मिल जाएंगे, ऑल competitive exams के कोर्स भी आपको मिल जाएंगे। फ्री में तो कोई भी नहीं देता, हम थोड़े से पैसे लेते हैं, फ्री में कोई नहीं देता, थोड़े से पैसे, यानी कि जब आप उनको देखो तो ग्यारह सौ पंद्रह से समथिंग आपको यहाँ पे उसका प्राइस मिलेगा, लगभग ग्यारह सौ हो सकता है, पंद्रह सौ हो सकता है, इससे ज़्यादा नहीं होगा, लेकिन फिर भी आप पैसा बचा सकते हो। अगर आप कूपन कोड क्या लिखोगे, वहाँ पे कूपन कोड का ऑप्शन आएगा, उसके ऊपर अगर दीपक के नाम से कूपन कोड को यूज़ करोगे तो सेम ऐसा ही लिखना, अगर नाम को यूज़ करोगे तो यही कोर्स आपको दो सौ तीन सौ में दिखाई देगा, यानी कि सत्तर से अस्सी परसेंट का आपको डिस्काउंट मिलेगा, सत्तर से अस्सी परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। अगर दीपक के नाम को यूज़ करोगे तो आपके लिए दीपक नाम बहुत बेहतरीन साबित हो सकता है, तो इसको यूज़ कर लेना, क्या पता आपको पैसे बच जाए और कोई एक आधी मूवी देखा उस पैसे में से। तो चलते हैं पांच नंबर प्रश्न की ओर। बाघों का प्रमुख रिजर्व सरिस्का किस राज्य में अवस्थित है? यानी अपने से पूछ रहा सरिस्का राष्ट्रीय अभयारण्य कहाँ पे है, अपने से पूछ रहा सरिस्का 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 राष्ट्रीय अभयारण्य कहाँ पे है, सरिस्का राष्ट्रीय अभयारण्य पूछ रहा, बहुत इंपॉर्टेंट है। सरिस्का राष्ट्रीय अभयारण्य या फिर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, राजस्थान के अंदर। राजस्थान के अंदर कौन से स्थान के अंदर? राजस्थान के अंदर एक जिला पड़ता है, कौन सा जिला? अलवर जिला। राजस्थान के अंदर एक अलवर जिला पड़ता है, इसी अलवर जिले के अंदर सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान है जो कि बाघों के लिए प्रसिद्ध है। किसके लिए प्रसिद्ध है? बाघों के लिए प्रसिद्ध है। राजस्थान में चार बाघ परियोजना है, राजस्थान में सॉरी तीन बाघ परियोजना, लेकिन राष्ट्रीय उद्यान भारत में राजस्थान में चार पड़ते हैं। उसमें से सबसे छोटी बाघ परियोजना, राजस्थान की सबसे छोटी बाघ परियोजना सरिस्का राष्ट्रीय अभयारण्य है, जो कि सरिस्का अलवर में पड़ता है, सरिस्का अलवर में पड़ता है, राजस्थान में पड़ता है। अपने से क्या पूछ रहा, बाघों का प्रमुख रिजर्व सरिस्का किस राज्य में अवस्थित है? सरिस्का यानी कि सरिस्का अलवर में है, अलवर यानी कि राजस्थान में है और राजस्थान यानी कि भारत के अंदर स्थित है। तो इसका ऑप्शन अपना बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। तो आगे चलते हैं। तो जल्दी से जो वीडियो के ऊपर नए आए वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को उनको भी शेयर करो जिनको जिनको करना चाहिए। तो पढ़ते हैं प्रश्न नंबर छह की ओर पढ़ते हैं। किस वर्ष में प्रोजेक्ट टाइगर आरंभ किया गया था? किस वर्ष में प्रोजेक्ट टाइगर आरंभ किया गया यानी कि प्रोजेक्ट टाइगर चला था, किस वर्ष में चला था प्रोजेक्ट टाइगर, इसकी बात करते हैं। प्रोजेक्ट टाइगर आरंभ किया गया था, प्रोजेक्ट टाइगर आरंभ किया गया उन्नीस सौ तिहत्तर व चौहत्तर के अंदर। उन्नीस सौ तिहत्तर व चौहत्तर के अंदर प्रोजेक्ट टाइगर चलाया गया था। कौन सा प्रोजेक्ट? प्रोजेक्ट टाइगर चलाया गया था। प्रोजेक्ट टाइगर भारत में सबसे पहले इसे जिम कार्बेट नेशनल पार्क में चलाया गया। Jim Corbett national park, Corbett national park जो कि उत्तराखंड में पड़ता है। भारत में सबसे पहले जिम कार्बेट नेशनल पार्क में चलाया गया। राजस्थान में सबसे पहले इसे रणथंभौर में चलाया गया। रणथंभौर, रणथंभौर बाघ परियोजना, रणथंभौर बाघ परियोजना राजस्थान में सबसे पहले रणथंभौर में चलाया गया, जो कि सवाई माधोपुर में पड़ती है, जो कि सवाई माधोपुर में राजस्थान में चलाया गया। दोबारा देखना, किस वर्ष प्रोजेक्ट टाइगर, अब की बार जो कांस्टेबल का एग्जाम हुआ था मार्च, मार्च 2022 के अंदर, उसके अंदर पूछा गया था प्रोजेक्ट टाइगर राजस्थान में कब आरंभ हुआ, वो इसके अंदर सिर्फ चौहत्तर ऑप्शन में था, 74 ऑप्शन में था। तो उन्नीस सौ तिहत्तर व चौहत्तर में कौन सा प्रोजेक्ट चला? प्रोजेक्ट टाइगर, टाइगर को सुरक्षा देने के लिए चलाया गया था। भारत में सबसे पहले जिम कार्बेट नेशनल पार्क उत्तराखंड में शुरू होता है, राजस्थान में सबसे पहले रणथंभौर बाघ परियोजना में शुरू होता है, जो कि सवाई माधोपुर के अंदर है। तो आगे चलते हैं, कांस्टेबल में पूछा गया प्रश्न था तो इंपॉर्टेंट कर लेना क्योंकि ये पेपर में टपक सकता है। अच्छा,
रणथंभौर कहाँ पे?
रणथंभौर सवाई माधोपुर के अंदर है। रणथंभौर टाइगर रिजर्व के अंदर त्रिनेत्र गणेश जी का मंदिर राजस्थान का सबसे बड़ा गणेश मंदिर है, जहां पे तो आपको हिंदू त्योहार याद होंगे, चैत वैशाख जेठ आषाढ़ याद होंगे, जहां पे मेला लगता है भादवे की शुक्ल की पंचमी को, चौथ को लगता है त्रिनेत्र गणेश जी का।
सीधे ही बोल दो ना भादवे की पांचवी को लागे है।
क्या
सीधे ही बोल दो भादवे की पांचवी को लागे है।
अगर कल्चर में पढ़ाते तो ऐसे बोला जाता है भादवे की पंचों को। अरे एक चानन पक्की पंचमी होती है, एक अंधेर पक्की होती है, एक शुक्ल पक्ष बोलते हैं, एक अंधेर पक्ष बोलते हैं। हाँ, एक कृष्ण पक्ष होता है, एक शुक्ल पक्ष होता है।
कृष्ण पक्ष।
तो आगे चलते हैं।
आपको दिखाई नहीं दे रहा कि आप फिर तंग हो गए यहाँ पे, आपको तंग नहीं करना, पाप लगता है। मूंगे की चट्टानों के संरक्षण के लिए सबसे पहले मुसीबत तो ये बन गया, मूंगे की चट्टान कौन सी होती है? जो घर पे मूंग यूज करते हैं उससे चट्टानें बनती है, उसे मूंगे की चट्टान बोलते हैं, बिल्कुल नहीं बोलते। मूंगे की चट्टानों के संरक्षण के लिए भारत सरकार ने निम्नलिखित में से किसे समुद्री पार्क घोषित किया गया था? मूंगे की चट्टान क्या होती है? मूंगे की चट्टान अब समझना थोड़ा सा, मान के चलना ये भारत का दक्षिणी हिस्सा, ये भारत का दक्षिणी हिस्सा, यहाँ पे एक सागर पड़ता है अरब सागर, यहाँ पे एक खाड़ी पड़ती है बंगाल की खाड़ी, यहाँ पे एक सागर, यहाँ पे एक सागर अरब सागर, यहाँ पे एक बंगाल की खाड़ी पड़ती है। और आपको पता होगा सागर का जल तो खारा होता है, सागर का जल तो खारा होता है। मूंगे की चट्टान का मतलब होता है जो खारे पानी के अंदर जीव निवास करते हैं, छोटे छोटे सूक्ष्म जीव जो खारे पानी के अंदर निवास करते हैं, इनके लिए टेम्परेचर होना चाहिए जहां पे 20 से लगभग 27 डिग्री टेम्परेचर बना रहता हो, खारा पानी हो और 20 से 27 डिग्री टेम्परेचर के मध्य जहां पे जो सूक्ष्म जीव निवास करते हैं, जहां पे जो सूक्ष्म जीव निवास करते हैं। लेकिन एक समय ऐसा भी होता है, लेकिन जो धरती पे है उसका खत्म तो होना है, अपने भी जा सकते हैं तो वो भी जाएंगे। जब उनकी मृत्यु होती है, जब उनकी मृत्यु होती है, जब वो सूक्ष्म जीव मर जाते हैं, तो मरने के पश्चात उनका शरीर का बाहरी कंकाल कैल्शियम कार्बोनेट में बदल जाता है। कैल्शियम कार्बोनेट में उनका शरीर का बाहरी कंकाल बदल जाता है। तो जैसे जैसे वो सूक्ष्म जीव मरते जाते हैं, कैल्शियम कार्बोनेट की चट्टान बनती जाती है और उसी कैल्शियम कार्बोनेट की चट्टान को मूंगे की चट्टान कहा जाता है। विश्व की सबसे सुंदर चट्टान मानी जाती है, बहुत सुंदर चट्टान मानी जाती है मूंगे की चट्टान। ऐसे करना, गूगल के ऊपर जाना और गूगल के ऊपर लिख देना मूंगे की चट्टान या फिर प्रवाल भित्तियां, मूंगे की चट्टान, या फिर ऐसे लिख दो प्रवाल भित्तियां। विश्व की सबसे सुंदर चट्टानों में मानी जाती है, बहुत रंग बिरंगी कलर की होती है, सबसे सुंदर चट्टानी होती है मूंगे की चट्टान या फिर प्रवाल भित्तियां। तो आपसे पूछ रहा, मूंगे की चट्टान के संरक्षण के लिए भारत सरकार ने निम्नलिखित में से किसे समुद्री पार्क घोषित कर दिया? यहाँ पे आपका ऑप्शन होगा कच्छ की खाड़ी। कच्छ की खाड़ी यहाँ पे गुजरात में पड़ता है, गुजरात में पड़ता है। इसी गुजरात में एक खाड़ी पड़ती है कच्छ की खाड़ी, यहाँ पे मूंगे की चट्टान बनती है और उसी मूंगे के चट्टान को, यही मूंगे की चट्टान को, इसी मूंगे के चट्टान को सबसे सरकार ने, भारत सरकार ने क्या किया, संरक्षण प्रदान कर दिया। तो आपसे पूछ रहा है मूंगे की चट्टानों के संरक्षण के लिए भारत ने किसे समुद्री पार्क घोषित कर दिया? और कच्छ की खाड़ी को जो कि गुजरात में पड़ता है, कच्छ की खाड़ी जो कि गुजरात में पड़ता है, गुजरात में पड़ता है और सबसे सुंदर चट्टान मानी जाती है। तो जल्दी से वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, सभी ग्रुपों में शेयर करो सबसे। और, और, और आगे चलते हैं अपने तुरंत क्वेश्चन नंबर सात की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सात, क्वेश्चन नंबर सात की तरफ मूव करते हैं। अभी मूव किया और ये मूव किया। भारत में जंगली गधे, जंगली गधे लिखना नहीं आता हम वालों को, जंगली गधे, जंगली गधे की बात करते हैं। जंगली गधे, भारत में जंगली गधे निम्नलिखित में से कहाँ पाए जाते हैं? भारत में जंगली गधे सर्वाधिक, भारत में जंगली गधे सर्वाधिक कहाँ पे? कच्छ का रण गुजरात में पाए जाते हैं। भारत में सर्वाधिक जंगली गधे कच्छ का रण गुजरात में पाए जाते हैं। असम के जंगलों में तो एक सींग वाला, एक सींग वाला गेंडा निवास करता है, एक सींग वाला गेंडा। और थार के मरुभूमि में तो गोडावण पाया जाता है, थार के मरुभूमि में तो गोडावण सबसे ज्यादा पाए जाते हैं। सुंदरवन में बाघ भी पाए जाते हैं। सुंदरवन में, पश्चिम बंगाल में सुंदरवन पड़ता है, विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा, विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा सुंदरवन का डेल्टा, जो कि पश्चिम बंगाल में गंगा व ब्रह्मपुत्र के द्वारा बनाया जाता है। आपसे प्रश्न क्या पूछ रहा, आपसे प्रश्न पूछ रहा भारत में जंगली गधों के लिए क्या प्रसिद्ध है? कच्छ का रण जो राष्ट्रीय अभ्यारण्य पड़ता है वो जंगली गधों के लिए प्रसिद्ध है, जो कि गुजरात में पड़ता है। जंगली गधों के लिए प्रसिद्ध है जो कि गुजरात में पड़ता है। इसका ऑप्शन बी नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल सही होगा। भारत में जंगली गधों के लिए क्या प्रसिद्ध है? भारत में जंगली गधों के लिए तो कच्छ का रण प्रसिद्ध है, गुजरात में पड़ता है। आगे मूव करते हैं, तो जल्दी से वीडियो को लाइक करो, अच्छा सा प्यारा सा कमेंट लिख देना। अच्छा आगे चलते हैं तुरंत प्रभाव से। निम्नलिखित में से कौन सा छत्तीसगढ़ के बस्तर क्षेत्र में स्थित है? छत क्या
ये राजा जी वाला है। इसका ऑप्शन ये है क्या?
इसका ऑप्शन से बिल्कुल नहीं होगा। बड़े तुक्के मारते हो, बड़े तुक्के मारते हो, नहीं होगा, तुक्केबाज।
तुक्के नहीं मैंने सुना।
आगे, निम्नलिखित में से कौन सा, निम्नलिखित में से कौन सा छत्तीसगढ़ के बस्तर क्षेत्र में से? सबसे पहले छत्तीसगढ़ की राजधानी पता होनी चाहिए, क्या? रायपुर। उसके बाद में छत्तीसगढ़ में एक पठार पड़ता है, कौन सा पठार? उसे बस्तर का पठार कहा जाता है, या जिसे दंडकारण्य का पठार कहा जाता है, दंडकारण्य का पठार कहा जाता है। इसे बस्तर का पठार भी कहा जाता है, इसे बस्तर का पठार भी कहा जाता है। यह पठार तो लोहा के लिए प्रसिद्ध है, लोहा के लिए प्रसिद्ध है, लोहा के लिए प्रसिद्ध, भारत में लोहा के लिए प्रसिद्ध है बस्तर का पठार। इसे दंडकारण्य का पठार भी कहा जाता है, इसे दंडकारण्य का पठार भी कहा जाता है। पूछ रहा निम्नलिखित में से कौन सा छत्तीसगढ़ के बस्तर क्षेत्र में स्थित है? तो इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान, इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे स्थित है? छत्तीसगढ़ में स्थित है। इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे? छत्तीसगढ़ में स्थित है। आगे चलते हैं, तुरंत आगे चलते हैं अभी, और जल्दी से वीडियो को लाइक करो। प्रश्न नंबर दस पढ़ते हैं अपने। पंचमढ़ी जीव संरक्षण क्षेत्र कहाँ स्थित है? और जब मैं आपको भौतिक प्रदेश करवाता हूँ, जब मैंने आपको भौतिक प्रदेश करवाया होगा उस समय मैं बताया करता हूँ क्या क्या चीज़ है। सतपुड़ा की, सतपुड़ा की पर्वतमाला बताता हूँ मैं, राजपीपला, ग्वालीगढ़ी, महादेव मैकाल, चारों श्रेणी आपको अच्छे से बताता हूँ, आपको अच्छे से याद भी करवाता हूँ। तो राजपीपला, ग्वालीगढ़ी और महादेव जब मैं चार नंबर की श्रेणी करवाता हूँ, यानी कि ऐसे चार श्रेणी आपको मैं करवाता हूँ, चार श्रेणी आपको करवाता हूँ। राजपीपला, पीपला, कौन सी पीपला? राजपीपला। ग्वालीगढ़ी, कौन सी गढ़ी? ग्वालीगढ़ी। राजपीपला, ग्वालीगढ़ी, महादेव, और मैकाल। जब मैं आपको चार श्रेणियां करवाता हूं सतपुड़ा पर्वतमाला की, कौन सी पर्वतमाला की? सतपुड़ा पर्वतमाला की, तो मैं चार श्रेणियों में कहता हूं महादेव श्रेणी के ऊपर एक हिल स्टेशन पड़ता है, यानी कि पर्यटक स्थल पड़ता है, पर्यटक स्थल पड़ता है, उस पर्यटक स्थल का नाम पचमढ़ी हिल स्टेशन पड़ता है। पचमढ़ी हिल स्टेशन यही वो पूछ रहा, यानी कि एमपी में पड़ता है, यही वो पूछ रहा, क्या पूछ रहा? पचमढ़ी जीव संरक्षण क्षेत्र कहाँ पर स्थित है? तो पचमढ़ी जहाँ पे पड़ेगा वहीं वो पड़ेगा, यानी कि एमपी में वो पड़ेगा। तो जल्दी से इसका बी नंबर ऑप्शन सही करना और आगे चलते हैं। आपको पूरी की पूरी पीडीएफ मिल जाएगी, पूरी की पूरी पीडीएफ मिल जाएगी। क्या पूछ रहा आपसे? निम्नलिखित नेशनल पार्कों में से किस एक की जलवायु उष्णकटिबंधीय से उपोष्ण, शीतोष्ण और आर्कटिक तक परिवर्तित होती है? यानी कि आपसे प्रश्न ये पूछ रहा, ऐसा कौन सा राष्ट्रीय उद्यान है, ऐसा कौन सा स्थान है जिसकी सबसे उसमें सबसे पहले तो टेम्परेचर हाई होता है, फिर थोड़ा सा ठंडा होता है, फिर लास्ट में जाके बिल्कुल ठंडा हो जाता है, यानी कि क्या बी नहीं, बिल्कुल नहीं। यानी कि सबसे पहले उष्णकटिबंध आता है, सबसे हाई टेम्परेचर पड़ता है, फिर थोड़ा सा लो यानी तिरछा टेम्परेचर शीतोष्ण कटिबंध पड़ता है, और फिर बिल्कुल ठंडा हो जाता है, आर्कटिक क्षेत्र में बदल जाता है। तो अपने कहेंगे इसमें से वो कौन सा क्षेत्र होगा? तो नामदफा नेशनल पार्क, नामदफा नेशनल पार्क जो कि कहाँ पे पड़ता है? अरुणाचल प्रदेश में पड़ता है, अरुणाचल प्रदेश में पड़ता है नामदफा नेशनल पार्क। इसका आंसर बिल्कुल सही होगा। नेवरा असम में पड़ता है, नंदा देवी कहाँ पे? यूके के अंदर पड़ता है, कंचनजंगा सिक्किम के अंदर पड़ता है, सिक्किम के अंदर पड़ता है। तो डी नंबर इसका, इसका आंसर बिल्कुल सही होगा। आगे चलते हैं, ये वापस टेस्ट माफिया, फिर आपको एक मौका दे रहे टेस्ट माफ करने का। अपनी एक एप्लीकेशन है, उस एप्लीकेशन का नाम है टेस्ट माफिया। टेस्ट माफिया जब गूगल के ऊपर जाओगे, website को लिखोगे क्या, W W W test mafia dot in. क्या लिखोगे? W W W test mafia dot in. जब टेस्ट सीरीज वहाँ पे आपको मिल जाएगी, ऑनलाइन कोर्सेज वहाँ पे उपलब्ध होंगे आपको, या फिर रिकॉर्डेड कोर्सेज जिसको भी चाहिए पूरा रिकॉर्डेड कोर्सेज पड़ा हुआ, जीके का, मैथ का, साइंस का, पूरा पूरा वहाँ पे मैथ रीजन का रिकॉर्डेड कोर्स पढ़ा। ऑल कॉम्पिटिटिव एग्जाम का मैटर आपको मिलेगा, जो कि SSC के अंदर आने वाला, बैंकिंग के अंदर आने वाला, रेलवे के अंदर आने वाला, या फिर मैं डीआरडीओ की बात करूँ, डिफेंस की बात करूँ, सभी एग्जाम में आने वाला। इसके साथ ऑल कॉम्पिटिटिव एग्जाम का मैटर आपको मिल जाएगा। तो सर आपको फ़ायदा क्या होगा? तो सर आपको इतना ही फ़ायदा होगा। वैसे आपको देखेंगे तो वो बोलते हैं ना, हाथी के खाने के दांत अलग और दिखाने के अलग होते हैं। वहाँ पे आपको पैसे तो आपको लगभग 1500-2000 दिख जाएंगे, लेकिन आपको खाना नहीं है, दिखाने दिखाने हैं। यहाँ पे दीपक कोड को यूज़ करना, दीपक कोड को यूज़ करना और कम से कम 70 या 80% का डिस्काउंट प्राप्त करना। 70 से 80% यानी कि आपको 200-250 में वो मैटर आपको मिल जाएगा। तो वही बात है, हाथी के खाने के दांत अलग और दिखाने का अलग, वो सिर्फ दिखाने के लिए है, लेकिन समझदार के लिए तो दीपक कोड यूज़ करना और आपको मिल जाएंगे। आगे चलती है तुरंत पर आपसे।
क्वेश्चन नंबर बारह क्या कह रहा अपने से? क्वेश्चन नंबर बारह, किस राज्य में राष्ट्रीय उद्यान वैली ऑफ फ्लावर्स स्थित है? किस राज्य में, किस राज्य में राष्ट्रीय उद्यान, किस राज्य में हो जाएगा किसे ये, किस राज्य में राष्ट्रीय उद्यान वैली ऑफ फ्लावर्स, या जिसे कहते हैं फूलों की घाटी, फूलों की घाटी, फूलों की घाटी, फूलों की घाटी राष्ट्रीय अभ्यारण्य कहाँ पे स्थित है? अपने से पूछ रहा फूलों की घाटी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है? फूलों की घाटी कहाँ पे? उत्तराखंड के अंदर। कहाँ पे है? उत्तराखंड के अंदर फूलों की घाटी। फूलों की घाटी नॉर्मल सा प्रश्न, पता नहीं कितनी बार एग्जाम में पूछा गया। वैली ऑफ फ्लावर्स, या जैसे एग्जाम में लिखा आएगा फूलों की घाटी, ये कभी नहीं लिखा था, एग्जाम में लिखा आएगा फूलों की घाटी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है? उत्तराखंड के अंदर है। तो इसका एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। आगे चलते हैं। मधुमलाई पशु विहार कहाँ पे प्रसिद्ध है? मधुमलाई कहाँ पे है? मधुमलाई तो तमिलनाडु में पड़ता है, तमिलनाडु में पड़ता है मधुमलाई, तमिलनाडु में पड़ता है। किसके लिए प्रसिद्ध है? व्याघ्रों के लिए, यानी कि बाघ के लिए प्रसिद्ध है, यानी कि बाघ के लिए, यानी कि टाइगर के लिए प्रसिद्ध है, यानी बाघ या फिर टाइगर के लिए प्रसिद्ध है। आपने लिख के दे दिया व्याघ्रों के लिए प्रसिद्ध है। मधुमलाई कहाँ पे है? तमिलनाडु में व्याघ्रों के लिए प्रसिद्ध है। और एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल बाघ, टाइगर, हाँ टाइगर कोई बोलते हैं, बाघ या फिर टाइगर।
व्याघ्रों क्या होता है? टाइगर।
मधुमलाई। आगे निकलते हैं, जल्दी से निकलते हैं, तुरंत निकलते हैं। गिर, हाँ जी गिर। अपने से पूछ रहा गिर राष्ट्रीय उद्यान जो कि एशियाई शेर के लिए प्रसिद्ध है कहाँ पे स्थित है? गिर राष्ट्रीय उद्यान जो कि एशियाई शेर के लिए प्रसिद्ध है कहाँ पे स्थित है? कहाँ पे स्थित है? एशियाई शेर के लिए भारत में सिर्फ एशियाई शेर कहाँ पे पाई जाती है? गिर राष्ट्रीय उद्यान में पाई जाती है। भारत में सिर्फ एशियाई शेर, एशियाई शेर सॉरी, भारत में
ये इंग्लिश में तो इन्होंने मधुमलाई लिखा हुआ है।
क्या
फिर से इंग्लिश में देखो। Mudumalai animal sanctuary is famous for.
अभी तुरंत देख लेते हैं, तुरंत देख,
पीछे वाले क्वेश्चन में भी यही किया हुआ है। बस बस ऊपर है।
इसका सही है, इसका सही है, दो मिनट रुको।
ये गिर लिखना चाहिए था।
अच्छा ये मेरे को लगता है कल सौरभ जी ने थोड़ी ज़्यादा लगा ली थी तो उनको पता नहीं चला, होश होश में होश खो बैठे वो। गिर राष्ट्रीय उद्यान, सॉरी ये गलत है यहाँ पे, गिर राष्ट्रीय उद्यान को वैसे पूरे को नहीं काटना, कोई खास बात नहीं है, पूरे को नहीं काटना, मधुमलाई को काट के यहाँ पे गिर राष्ट्रीय कर देना, बस इतना सा फर्क है। अपने से पूछ रहा गिर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे, मधुमलाई को काट के गिर राष्ट्रीय उद्यान करना। गिर कहाँ पे, पूरे भारत में गिर राष्ट्रीय उद्यान एशियाई शेर के लिए प्रसिद्ध है। कौन से शेर के लिए? एशियाई शेर। एशियाई शेर कौन से होते हैं? जो बड़े बड़े बालों वाले शेर होते हैं ना, उसे जो बड़े बड़े उसके मुंह पे बड़े बड़े बाल होते हैं उसे एशियाई शेर के नाम से जानते हैं। और उसी एशियाई शेर के लिए प्रसिद्ध है कौन से? गिर।
आपसे पूछ रहा है कहाँ पे, तो है कहाँ पे? गुजरात के अंदर है, और गुजरात के अंदर ही पड़ता है कच्छ, कच्छ अभ्यारण्य है, कच्छ अभ्यारण्य जो कि गधों के लिए प्रसिद्ध है, गुजरात में पड़ता है कच्छ अभ्यारण्य जो कि गधों के लिए प्रसिद्ध है। असम में काजीरंगा पड़ता है, काजीरंगा पड़ता है, काजीरंगा पड़ता है जो कि एक सींग वाले गेंडे के लिए प्रसिद्ध है। और झारखंड की बात करते तो यहाँ पे कोई खास नहीं है, यहाँ पे कोई खास नहीं, लेकिन आप याद रखना एशियाई शेर के लिए गिर राष्ट्रीय उद्यान प्रसिद्ध है, गधों के लिए कच्छ का रण प्रसिद्ध है, कच्छ का अभ्यारण्य प्रसिद्ध है, और असम का काजीरंगा एक सींग वाले गेंडे के लिए प्रसिद्ध है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह पे चलते हैं। नामदफा वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में? नॉर्मल सा प्रश्न पूछ रहा है, नामदफा वन्यजीव अभ्यारण्य किसके लिए प्रसिद्ध है? नामदफा वन्यजीव अभ्यारण्य मिजोरम में नहीं होगा, यहाँ पे अरुणाचल प्रदेश होगा नाम। लेकिन लेकिन दमफा, दमफा मिजोरम में पड़ता है, दमफा कहाँ पे? मिजोरम में पड़ता है। सिमलीपाल और भितरकनिका, सिमलीपाल, सिमलीपाल, सिमलीपाल और भितरकनिका ये ओडिशा में पड़ता है। सिमलीपाल और भितरकनिका उड़ीसा में पड़ता है, मिजोरम में दम्फा पड़ता है, जम्मू में हेमिस नेशनल पार्क पड़ता है, हेमिस नेशनल पार्क पड़ता है, हेमिस नेशनल पार्क जम्मू में पड़ता है। अरुणाचल प्रदेश में नामदफा वन्य जीव अभ्यारण्य किस राज्य में है? नामदफा तो अरुणाचल। नॉर्मल सा प्रश्न पूछा जाएगा SSC के एग्जाम में, नॉर्मल सा प्रश्न बनता है, नामदफा किस राज्य में? अरुणाचल प्रदेश में। नामदफा किस में? अरुणाचल प्रदेश में। तो आगे निकलते हैं सोलह नंबर, ये वापस टेस्ट माफिया, आपको पंद्रह बार तो बता दिया, आपको समझ पता नहीं क्यों नहीं आता। एक एप्लीकेशन है टेस्ट माफिया के नाम से, website ऊपर इसके गूगल के ऊपर जाना और website लिखना कौन सी, W W W test mafia dot in. जब ये website लोग लिखोगे तो उसके बाद आपको जो प्लेटफॉर्म दिखाई देगा उस प्लेटफॉर्म के अंदर आपको टेस्ट सीरीज दिखाई देगी, ऑनलाइन कोर्सेज दिखाई देंगे और रिकॉर्डेड कोर्सेज दिखाई देंगे। यह सब कुछ जब भी आपको दिख जाए तो आपको क्या करना, जल्दी से उसको परचेज कर लेना, जल्दी से जल्दी से एटीएम से अपने पैसे लगा देना। लेकिन लगाने से पहले दीपक कोड को यूज़ कर लेना, क्योंकि यही कोर्स, यही टेस्ट सीरीज आपको सत्तर से अस्सी परसेंट डिस्काउंट पर मिल सकती है। अगर कूपन कोड दीपक को यूज़ करोगे तो ये फ़ायदा उठा लेना। कि फिर गलती की, भयंकर गलती की, कंचनजंगा जंदा राष्ट्रीय उद्यान नहीं होता, कंचनजंगा होता है, कंचनजंगा होता है, कंचनजंगा होता है, कंचनजंगा राष्ट्रीय उद्यान स्थित है। कंचनजंगा कर लेना, उसको गलती से लिख दिया होगा, कोई बात नहीं, होश होश में पता नहीं चलता, हवस खो बैठे वो। कंचनजंगा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है? कंचनजंगा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है? कंचनजंगा यहाँ पे सही लिखा लेकिन वहां पे गलत लिखा। कंचनजंगा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है? कंचनजंगा तो सिक्किम में पड़ता है, कंचनजंगा तो सिक्किम में पड़ता है। कंचनजंगा पर्वत चोटी की बात करते हैं, कंचनजंगा पर्वत चोटी की अगर मैं बात करूं तो हिमालय में भारत की सबसे ऊंची पर्वत चोटी कंचनजंगा।
हिमालय में भारत की सबसे ऊंची पर्वत चोटी कंचनजंगा पचासी सौ अठानवे मीटर इसकी ऊंचाई पड़ती है। पचासी सौ अठानवे मीटर इसकी ऊंचाई पड़ती है। सिक्किम में पड़ती है। कंचनजंगा राष्ट्रीय उद्यान भी कहाँ पे? सिक्किम में पड़ता है। सिक्किम में कहाँ पे? सिक्किम में। भारत का क्षेत्रफल में दूसरा सबसे बड़ा, सबसे छोटा राज्य कौन सा? सिक्किम। सबसे छोटा तो गोवा पड़ता है। भारत का सबसे छोटा राज्य तो गोवा, दूसरा सबसे छोटा कौन सा? सिक्किम पड़ता है। तीसरा सबसे छोटा तो त्रिपुरा पड़ता है। अगर याद रखना हो तो क्या याद रखना? जीएसटी याद रखना। अगर याद रखना हो तो जीएसटी याद रखना, सबसे छोटा गोवा, दूसरा सिक्किम और तीसरा त्रिपुरा पड़ता है। ठीक है, आपसे पूछ रहा कंचनजंगा कहाँ पे? कंचनजंगा सिक्किम में। क्या बार बार पूछ रहे हो? जल्दी से चलते हैं। या फिर भयंकर रूप से गलत लिखा गया, कोई बात नहीं, अपने सही कर देंगे, कभी कभार हो जाता है ऐसा, गलती तो इंसानों से होती है, कोई बात नहीं, सुधार देंगे। दम्फा वन्यजीव अभयारण्य कहाँ पे है? दम्फा, दम्फा डाम्फा नहीं है, ये दम्फा है। दम्फा वन्यजीव अभयारण्य स्थित कहाँ पे है? दम्फा शुरू में देख लिया था तो बार बार क्या देखे? मिजोरम के अंदर पड़ता है, शुरू में देख लिया, बार बार क्या देखे। उसके बाद में मिजोरम कहाँ पे? मिजोरम में कौन सा दम्फा पड़ता है? मिजोरम में कहाँ पे दम्फा पड़ता है? सिक्किम तो कंचनजंगा पड़ता है, यहाँ पे काजीरंगा पड़ता है, काजीरंगा, यहाँ पे नोकरेक पड़ता है, नोकरेक, नोकरेक नागालैंड में पड़ता है, नोकरेक नागालैंड में पड़ता है, असम के अंदर काजीरंगा पड़ता है, सिक्किम में कंचनजंगा पड़ता है, मिजोरम में दम्फा पड़ता है। तो यहाँ से पूछ रहा दम्फा का पूछ रहा, दम्फा का बता देंगे, मिजोरम में पड़ता है। तो जल्दी से वीडियो को लाइक करो, जो अभी नए आए हैं जल्दी से वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो और उनको भी शेयर करो, उनको भी जिनको उनको भी शेयर कर दो, सभी को शेयर कर दो। क्वेश्चन नंबर अठारह पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर अठारह, निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान प्रोजेक्ट टाइगर के अंतर्गत नहीं आता? यानी कि क्या पूछ रहा, यानी कि वो ये पूछ रहा, यानी कि यह पूछ रहा सभी के अंदर बाघ है, ये पता नहीं क्या कर दिया हमने। अच्छा, यानी कि वो ये पूछ रहा, क्या पूछ रहा वो आपसे, हो जा सही बाबा, ये मुसीबत मोल ले रखी है।
होम पेज पे।
अच्छा, निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान प्रोजेक्ट टाइगर के अंतर्गत नहीं आता? मतलब जो अपने को टाइगर चार ऑप्शन दे रखे है उसमें से टाइगर किसके अंदर नहीं है? सभी के अंदर टाइगर है, लेकिन टाइगर किसके अंदर नहीं है वो पूछ रहा, टाइगर किसके अंदर नहीं है। तो कान्हा, कान्हा जी कहाँ पे पड़ते हैं? कान्हा जी एमपी में पड़ते हैं, और एमपी की तो वैसे ही बाघों का घर कहा जाता है, एमपी को तो वैसे ही बाघों का घर कहा जाता है। रणथंभौर तो राजस्थान की सबसे बड़ी है, रणथंभौर तो राजस्थान की सवाई माधोपुर में पड़ती है, राजस्थान की सबसे बड़ी है ये, वैसे नहीं। जिम कार्बेट तो वैसे ही सबसे पहला था, तो सोचने की कोई बात ही नहीं है, सोचने की वैसे ही कोई बात नहीं। बाघों का घर एमपी में कान्हा पड़ता है, राजस्थान में सबसे पहले रणथंभौर है, और भारत में सबसे पहले जिम कार्बेट है। अपने बलि यहाँ पे कुछ भी लिखा होता अपना ऑप्शन यही सही होता, तो ये ऑप्शन अपना बिल्कुल सही होगा। निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान प्रोजेक्ट टाइगर के अंतर्गत नहीं आता? काबू लामजाओ नहीं आता, काबू लामजाओ नहीं आता। उन्नीस नंबर प्रश्न पे चलते हैं।
राजाजी राष्ट्रीय पार्क एवं प्राकृतिक आवास, राष्ट्रीय पार्क ये फालतू के अपने को घुमा रहे हैं लेकिन अपने को घूमना नहीं है। राष्ट्रीय राजाजी राष्ट्रीय पार्क एक प्राकृतिक आवास है, यानी पूछ रहा राष्ट्रीय राष्ट्रीय पार्क राजाजी राष्ट्रीय पार्क किसके लिए प्रसिद्ध है या फिर कहाँ पे है, तो ये किसके लिए प्रसिद्ध है? एशियाई हाथी के लिए प्रसिद्ध है। एशियाई हाथी के बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इंपॉर्टेंट कर लेना, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इंपॉर्टेंट कर लेना। पूछ रहा राष्ट्रीय राजाजी राष्ट्रीय पार्क एक प्राकृतिक आवास किसके लिए प्रसिद्ध है? एशियाई हाथी के लिए प्रसिद्ध है। किसके लिए? एशियाई हाथी के लिए प्रसिद्ध है। बीस नंबर प्रश्न क्या पूछ रहा अपने से? भारत का प्रथम, भारत का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? भारत में जो प्रथम राष्ट्रीय उद्यान था या फिर प्रोजेक्ट टाइगर की बात करूं तो वो कब चला? उन्नीस सौ तिहत्तर व चौहत्तर में चला। उन्नीस सौ तिहत्तर व चौहत्तर के अंदर ही सबसे पहले जिम कार्बेट में चला। और जिम कार्बेट तो कहाँ पे पड़ता है? उत्तराखंड में पड़ता है। कौन से खंड में पड़ता है? उत्तराखंड में पड़ता है। तो अपने से क्या पूछ रहा, सबसे पहला राष्ट्रीय उद्यान भी कौन सा था? जिम कार्बेट था। कौन सा कार्बेट था? जिम कार्बेट था। तो पूरा नाम लिख देना, जिम कार्बेट था। क्या
ये राजा जी नेशनल पार्क है कहाँ पे?
राजा जी महाराष्ट्र में? अच्छा, जिम कार्बेट राष्ट्रीय park, Jim Corbett national park है भारत का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे? Jim Corbett. राजा जी लिख देना, दुधवा कहाँ पे? उत्तराखंड में। कान्हा कहाँ पे? एमपी में पड़ता है। लिख देते हैं दुधवा उत्तराखंड में पड़ता है, उत्तराखंड में पड़ता है। कान्हा एमपी में पड़ता है, कान्हा एमपी में पड़ता है। कोई खास नहीं है, कोई खास नहीं है। हम्म भारतीय गेंडे कहाँ पाए जाते, यानी कि एक सींग वाला गेंडे की बात कर रही है। एक सींग वाला गेंडे के लिए कौन सा प्रसिद्ध है? एक सींग वाला गेंडा, एक सींग वाला गेंडा। ये पूछ रहा भारत के एक सींग वाले गेंडे कहाँ के प्रसिद्ध है? भारत में एक सींग वाले गेंडे कहाँ के प्रसिद्ध है? काजीरंगा के प्रसिद्ध है। मैंने पहले भी बताया था, काजीरंगा के प्रसिद्ध है, काजीरंगा के प्रसिद्ध है। कहाँ के प्रसिद्ध है? काजीरंगा के। एक सींग वाला गेंडा, एक सींग वाला गेंडा। कार्बेट की बात करूं तो बाघों के लिए प्रसिद्ध है, बाघों के लिए प्रसिद्ध है जिम कार्बेट नेशनल पार्क। कान्हा जी भी बाघों के लिए प्रसिद्ध है, कान्हा जी भी बाघों के लिए प्रसिद्ध है। और गिर किसके लिए प्रसिद्ध है? एशियाई हाथी के लिए, एशियाई शेर, सॉरी एशियाई शेर के लिए प्रसिद्ध है, एशियाई शेर के लिए प्रसिद्ध है। बाघों की जिम कार्बेट की बात करें तो उत्तराखंड में पड़ता है। कौन से खंड में पड़ता है? उत्तराखंड में पड़ता है। काजीरंगा की बात करें तो असम में पड़ता है, काजीरंगा तो असम में पड़ता है। कान्हा जी तो कहाँ पे पड़ते हैं? एमपी में पड़ते हैं। कान्हा जी तो एमपी में पड़ते हैं। और गिर वन्य जीव अभयारण्य की बात करें तो कहाँ पे पड़ते हैं? गिर तो गुजरात में पड़ता है। गिर तो कहाँ पे? गुजरात में पड़ता है। और आपसे पूछा क्या गया था, भारतीय गेंडे कहाँ पाए जाते हैं? भारतीय गेंडे के हिसाब से आप पता लगा सकते हो। एक सींग वाले गेंडे के लिए तो भारत का एक ही एकमात्र अभ्यारण्य कौन सा? काजीरंगा अभ्यारण्य प्रसिद्ध है। कहाँ पे है? असम में पड़ता है। काजीरंगा अभ्यारण्य कहाँ पे? असम में। तो बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। एक सींग वाले गेंडे के लिए प्रसिद्ध कौन सा? काजीरंगा अभ्यारण्य। तो चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर तुरंत। और जल्दी से वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो।
अच्छा बिल्कुल कुछ भी नहीं है, अपने प्रश्न यहाँ पे कंप्लीट होते हैं, प्रश्न यहाँ पे कंप्लीट इक्कीस प्रश्न थे और कल एक नए टॉपिक के साथ आपके सामने आएंगे। तो तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।